So hello guys, welcome back to our channel. So guys, कैसे आप लोग? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे और मजे में होंगे। दोस्तों आज हम वीडियो देखने वाले हैं एंड पाकिस्तान के कुछ public reaction एंड उसमें इंडिया और bangladesh के खिलाफ जो बैटिंग हुई थी एंड जो मैच हुआ था टी ट्वेंटी का, उसमें उन लोगों का क्या ख्यालात है और उन लोग क्या कहते हैं। सो, इसकी इसी का हम वीडियो देखने वाले हैं एंड उनके public reaction सुनने वाले हैं गाइस। तो वीडियो को पूरा अंत तक देखना, वीडियो में बहुत ही मजा आने वाला है एंड इन पाकिस्तानियों का कुछ क्या इन लोग का कहना है एंड इन लोग क्या कहना चाहता है, तो वो सारी चीजें आपको इस वीडियो में देखने को मिलेगा। तो वीडियो को पूरा लास्ट तक देखना एंड अगर आप लोग चैनल पर नए हैं गाइस तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। तो चलिए बिना देर के वीडियो को शुरू करते हैं।
और इंडिया ने bangladesh को धो कर रख दिया है।
बिल्कुल भाई, दोस्त धो के तो रख दिया है भाई, बहुत गंदा धो के रखा है।
राशिद, क्या कहना चाहेंगे आज टीम इंडिया की परफॉर्मेंस पर?
जी बिल्कुल, अगर देखा जाए तो जिस तरीके से आज इंडिया के जो भी बैट्समैन हो, बॉलर हो, सबको जिस जिसको मौका मिला है सबने bangladesh के ऊपर अपने हाथ धोए। बात रही विराट कोहली और रोहित शर्मा की, विराट कोहली और रोहित शर्मा जैसे बड़े प्लेयर मौजूद हैं, लेकिन विराट कोहली और रोहित शर्मा ने अपने आप को इम्प्रूव किया।
बिल्कुल।
इम्प्रूव करने का मौका मिले ऐसे प्लेयर्स को।
बिल्कुल।
इंडिया के पास पचास विराट कोहली और पचास रोहित शर्मा पड़े
<laughs> बेचारा बोलना तो अपने प्लेयर्स को, पाकिस्तान के प्लेयर को बोलना चाह रहा है, लेकिन वो उसको बेचारे गलती से निकल जा रहा है <laughs> विराट कोहली सर का और रोहित सर का।
हुए। आप देख लें आज नीतीश रेड्डी, क्या कमाल की उस बंदे ने बैटिंग की है।
हम्म।
सूर्या कुमार यादव आउटस्टैंडिंग कैप्टन से उस बंदे के बैट से, बैटिंग से भी और फील्डिंग में भी उस बंदे की कैप्टनसी हमें
हाँ
बिल्कुल
देखने को मिली। एक दिलेर कैप्टन की वो निशानी होती कि मारधाड़ करे और कूल कैप्टनसी अपनी फील्ड में दिखाए, वो सूर्या कुमार के अंदर सारे गुण मौजूद हैं।
हाँ।
बिल्कुल
उस बंदे ने कैप्टनसी में अपने आप को इम्प्रूव किया और बैटिंग में भी अपने आप को इम्प्रूव किया। उस बंदे की बैटिंग देखने का एक अलग ही मज़ा आता है।
बिल्कुल बिल्कुल।
ए बी के बाद उस बंदे की बैटिंग देख के हम इंटरटेन होते हैं, मज़ा आता है हमें इस बंदे की बैटिंग देखना।
हम्म। आप ये देखें ना कि आज जिस जिसको मौका मिला इंडियन cricket टीम में, वो बल्लेबाज हो या फिर बॉलर हो, सब ने परफॉर्म किया और धोया है आज bangladesh को अच्छी तरह।
बिल्कुल हर बंदे ने परफॉर्मेंस किया है।
<laughs> कपड़े की तरह धो दिया भाई, वॉशिंग मशीन में डाल के बिल्कुल धो दिया
Mayank Yadav की मैं बात करूंगा इधर, एक यंगस्टर को इतने टाइम के बाद वो आ रहे थे अपनी इंजरी से कमबैक करके और डेब्यू मैच उनका, यार दो तीन ओवर्स में उस बंदे ने bangladesh को हिल ही नहीं दिया।
हाँ हाँ
एक ओवर बैठ जाता है, कोई मसला नहीं है, आपने विकेटें भी ली थी।
हाँ,
डेब्यू मैच में आके पहले ओवर में आपने, दूसरे ओवर में आपने विकेट ले ली है। क्या कमाल का टैलेंट मिला है इंडिया को। आप देख लें एक सौ पचास प्लस की स्पीड से वो फेंक रहे हैं। नेक्स्ट शोएब अख्तर, अगर ये बंदा इंजर्ड नहीं होते, इंजरी नहीं होती इसके ऊपर, तो ये बंदा नेक्स्ट शोएब अख्तर बनने में इसको कोई देर नहीं लगेगी। एक सौ छप्पन पे I P L में इसने स्पीड मारी थी, तो आज भी एक सौ पचास पे ये एक दो बॉल फेंक चुके हैं।
बिल्कुल।
तो मुझे लग रहा है
भाई। इससे भी आगे जाएगा अभी, तू टेंशन क्यों ले रहा है भाई, थोड़े देर थोड़े दिन और रुक जा
कि ये बंदा दुनिया का फास्ट तरीन बॉलर बन सकता है।
अब अगर हम फर्स्ट इनिंग की राशिद बात करें तो हमने देखा कि कैसे एक सौ सत्ताईस पे इन्होंने bangladesh की ऑल टीम को आउट कर दिया। जो परफॉर्मेंस हमें टेस्ट सीरीज में देखने को मिली उससे बेहतर परफॉर्मेंस आज में देखने को मिल रही है। मतलब मैं कहती हूँ कमाल का खेल रही है टीम इंडिया इस वक्त।
बिल्कुल कमाल
भाई। वो तो खेल रही है, वो तो खेल रही है भाई, और खेलना बनता भी है।
बाकमाल ये खेल रहे हैं cricket.
हम्म
आजकल की जितने भी मैं समझता हूँ वर्ल्ड में सिक्स ऐसी टीमें हैं, सबसे बेहतर इस टाइम इंडिया cricket खेल रही है।
हम्म इंडिया की टीम है।
इंडिया के पास सिर्फ सीनियर प्लेयर्स नहीं, हर प्लेयर परफॉर्मेंस करता है, सीनियर हो चाहे जूनियर हो, आप जिस मर्जी को आगे खिला लें,
हाँ।
बिल्कुल
अपनी कंट्री के लिए वो ऐसा जज्बा दिखाता है, ऐसी वो परफॉर्मेंस करके दिखाता था, पूरी दुनिया उस बंदे को किस किस को लेके बैठे हैं, किस किस की तारीफ़ करें हम, हर बंदे ही परफॉर्मर है।
हम्म हाँ।
जसप्रीत बुमराह नहीं है इस टीम के अंदर, मोहम्मद सिराज नहीं है, मोहम्मद शामी नहीं है, आपके सीनियर प्रीमियर तीन बॉलर आपके नहीं है जो आपके टीम में रेगुलर खेलते हैं, आप उसके बावजूद भी इतनी कमाल की परफॉर्मेंस दिखा रहे हैं, तो ऐसी टीम की वाह वाह नहीं होगी तो और क्या होगी।
हाँ। अब आप ये देखें ना कि अगर हम बात करें दूसरी तरफ जो थोड़ी देर पहले मैच हुआ है इंडियन वुमेन cricket टीम और पाकिस्तानी वुमेन cricket टीम का टी ट्वेंटी का जो मैच था, आप देखिए किस तरह इंडिया की खवातीन ने पाकिस्तान की खवातीन को धो कर रख दिया है।
सही बात।
बिल्कुल बिल्कुल।
<laughs> भाई वेमेन टीम भी बिल्कुल एकदम गजब का खेल रही है। एंड भाई ये तो आम बात सी हो गई, ऐसा लग रहा है कि भाई पाकिस्तान तो इंडिया के सामने बिल्कुल कुछ ही नहीं, कुछ भी है ही नहीं।
इंडिया और पाकिस्तान की जो राइवलरी कहा जाता है ना, ये सिर्फ एक नाम की राइवलरी है, ये सिर्फ टीवी रेटिंग के लिए, हाइप के लिए।
हम्म
सब मैच तो वन साइडेडली होते हैं,
बिल्कुल।
हाँ।
चाहे मेंस हो चाहे वुमेन्स हो। आप देख ले, हमने नौ दफ़ा खेला इंडिया के साथ, सिर्फ एक मैच हम वर्ल्ड कप में जीते हैं।
हम्म
टी ट्वेंटी
ये बात तो सही है, ये बात तो बिल्कुल सही कहा बंदे ने।
पूरी हिस्ट्री आप निकाल के देख लें, सिर्फ एक टी ट्वेंटी मैच जीते हैं, नौ टी ट्वेंटी मैचेस है, और वुमेन्स की सोलह मैचेस हुए, सिर्फ दो मैचेस हमने जीते हैं, बकाया चौदह मैचेस हम हारे हैं।
हाँ। जीती हैं। हम्म
ये हमारे स्टेट्स हैं, ये हमारे cricket के हाल हैं। हमारे cricket और इंडिया के cricket के मेहरबानी करके आप कंपेयर ना ही करें तो बेहतर है।
हम्म
वो कहाँ आप कहाँ, आपकी टीम की क्या हालात है, आपकी टीम में प्लेइंग इलेवन सेट नहीं हो रही, वो कंफ्यूज हुए हैं किस किस को खिलाएं, इतना टैलेंट उनके पास मौजूद है।
हम्म अब ये देखें ना, bangladesh वही टीम है जो पाकिस्तान को पाकिस्तान के घर में आकर धो कर गया था और इन्हें बड़ा गरूर था कि भाई हम इसी तरह इंडिया जाएंगे और इंडिया को इंडिया के होम ग्राउंड पे हराएंगे।
हाँ,
सिर्फ बात bangladesh की नहीं है, तमाम बड़ी टीमों का ये ख्वाब है कि एक बार इंडिया को इंडिया के होम ग्राउंड पे वो हराएं, लेकिन किसी का ये ख्वाब पूरा होता आपको नजर आ रहा है इन फ्यूचर?
बिल्कुल।
मुझे लग रहा है bangladesh तो क्या ऑस्ट्रेलिया
नहीं, वो तो भाई बहुत दूर की बात है ख्वाब पूरा होने के, वो सपने में भी बेचारा देख सकता है, यही हो सकता है उसके साथ।
भी ये ख्वाब देख रही है। ऑस्ट्रेलिया की टीम कितनी बड़ी टीम है, वो कभी हारी है, जीती है बारह सालों में।
हम्म
दो हज़ार बारह लास्ट टाइम सीरीज उन्होंने खेला था, मेरे ख्याल से वो सीरीज जीती थी, उसके बाद कोई सीरीज ऑस्ट्रेलिया ने नहीं जीता।
हम्म हम्म
ऑस्ट्रेलिया क्या, न्यूजीलैंड, ऑस्ट्रेलिया, इंग्लैंड या साउथ अफ्रीका, कोई भी टीम ऐसी नहीं है कि जो इंडिया से टेस्ट सीरीज वो जीत पाए, और जीते भी नहीं है।
बिल्कुल।
ये दर हकीकत है। हम हम बात करते हैं कि इंडिया की टीम बड़ी अच्छी है, बाज़ लोगों को बड़ी आग लग जाती है, क्यों तारीफ, भाई वो काबिल है तारीफ़ के,
हम्म
हाँ ये बात तो है।
उनकी परफॉर्मेंस बोलती है। हम मजबूर होते हैं करने में, हम, हम हमारी ज़बान से निकल आती है। इंडिया की टीम बहुत ज़्यादा अच्छी है इस टाइम। आप देख लें यंग टैलेंट का भी आज पाँच छः प्लेयर्स का डेब्यू हुआ है।
हाँ,
bangladesh की सीनियर प्लेयर की बस नहीं चली उनके आगे, वो डेब्यू वाले प्लेयर उनके अच्छे सीनियर प्लेयर से बेहतर परफॉर्मेंस कर रहे हैं। उनका कैप्टन आपने देखा ना, पच्चीस बॉलों में सत्ताईस रन मार के गए। और आपने उसी के बरक्स आप देख लें उसको सूर्या कुमार यादव को, किस तरीके से वो बंदा छोटे मार के गया।
ऐसा ही है। हम्म
bangladesh वालों को कहा कि इस तरह खेलते हैं दिलेराना cricket, इसी तरह होती है कैप्टनसी।
अभी दो मैचेस और बाकी हैं टी ट्वेंटी के, क्या लगता है bangladesh कोई एक मैच भी जीत पाएगा?
मुझे मुझे लग रहा है कि अगर फर्स्ट इंडिया करता है ना इसमें बैटिंग, ढाई सौ प्लस स्कोर होने वाला है और नेक्स्ट मैचेस में, और bangladesh सौ सौ के अबव ये स्कोर नहीं कर पाएगी, सौ से ऊपर नहीं कर पाएगी bangladesh के।
हाँ। हम्म सही।
आपने इंडिया की बॉलिंग वरुण चक्रवर्ती, सॉरी मैं इसकी तो बात करना ही भूल गया हूँ, ये इतना मिस्ट्री स्पिनर यार इंडिया कहाँ छुपा के रखा था अभी तक।
हम्म
वर्ल्ड कप के बाद इस वक्त दो हज़ार इक्कीस वर्ल्ड कप में इसको मार पड़े, उसके बाद लेके नहीं आए यार। इनके पास इतना ऑप्शन है, जब प्लेयर बाहर हो जाता तो उसकी बारी ही नहीं आती, प्लेयर ही इतने ज़्यादा है।
हाँ।
यहाँ पे पर्ची सिस्टम नहीं है, इसी वजह से उनकी cricket पूरे वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा बेटर है, चाहे वो अंडर नाइनटीन हो, चाहे वो अंडर सिक्सटीन हो, जिस मर्जी की cricket इंडिया की आप उठा के देख लें, हर टीम को वो शिकस्त देने की एबिलिटी रखते हैं।
हम्म
हर हर साल एक से एक बढ़ के विराट कोहली, रोहित शर्मा जैसा बड़ा बड़ा टैलेंट आ जाता है उनके पास।
ऐसा ही है, नो डाउट।
ये बात तो है।
मनान, क्या कहना चाहेंगे? टीम इंडिया तो भाई रोके नहीं रुकती। पहले आपने टेस्ट सीरीज देखी, bangladesh को घर में बुला के धो रहे हैं। आज टी ट्वेंटी का पहला मैच था, विराट कोहली, रोहित शर्मा और बुमराह के बगैर ही इन्होंने bangladesh को धो कर रख दिया।
फर्स्ट ऑफ ऑल तो आप ये देखें ना, रोहित शर्मा विराट कोहली की कमी तो इन लोगों ने बिल्कुल bangladesh को भी नहीं पूरी होने दी।
फील ही नहीं होने दी। हाँ
bangladesh ने सोचा कहीं नहीं, रोहित भाई नहीं है, कोहली भाई नहीं है, बुमराह नहीं है, जडेजा नहीं है, जीत जाएंगे बच्चे हैं, क्या कर
हाँ आराम से।
हाँ।
लेंगे ना, फिर ड्रॉ कर लेंगे, कंपटीशन अच्छा हो जाएगा। लेकिन यार वो भूल गए थे कैप्टन कौन है, सूर्य कुमार यादव था।
ओ
वे भूल गए थे कि अंदर रियान पराग भी है, उसके बाद अगर बात करें अभिषेक शर्मा भी है, the multi boy, जिसने सनराइज हैदराबाद के अंदर रह के ट्रेविस हेड के साथ इसने आउट क्लास इनिंग खेली। Mayank Yadav first of all, Arshdeep Singh, Arshdeep Singh वो ये तब निकालते हैं जब उनको ना कुछ समझ नहीं ना आ रहा था कि यार कौन सा प्लेयर निकाले जो अंडर सिक्सटीन वाला भी लगे, यंग भी लगे और अगली टीम को जाके
हम्म
मतलब जो डायमंड को वो छुपा के
बुरी तरीके से एक्सपोज भी करे। अब
हम्म
रखा था गाइस।
आते साथ ही अर्शदीप सिंह ने क्या किया, जब अर्शदीप सिंह को इन लोगों ने न्यूली इंट्रोड्यूस करवाया था टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के अंदर, पहली बॉल पे बाबर आजम को आउट कर गया, ऐसा
ऐसा ही है।
<laughs> ये बात तो बिल्कुल सही है।
ही हुआ था। अब भी यही हाल है, अर्शदीप सिंह बिल्कुल चेंज नहीं हुआ।
हम्म
अर्शदीप सिंह का वही स्पेल है, आज तीन विकेटें ले गया Mayank Yadav से, जो लोगों को काफ़ी पूरी मीडिया के अंदर उसकी हाइप क्रिएट की हुई थी कि शोएब अख्तर का रिकॉर्ड ब्रेक करेगा, लेकिन वो तो नहीं हो पाया।
नहीं
लेकिन इतना जो एक्सपेक्टेशन थी ना हमारी कि इतनी विकेटें उड़ाएगा Mayank Yadav, तीन से चार विकेटें लेगा, वो पूरी नहीं हो पाई। लेकिन Mayank Yadav ने स्पेल अच्छा किया, वरुण
ना,
हम्म
चक्रवर्ती ने भी बहुत अच्छा स्पेल किया, no doubt mystery spinner India का बन रहा है। वरुण चक्रवर्ती की I guess एक या दो विकेटें, मैंने मैच क्लियरली नहीं देखा, मेरी तबीयत थोड़ी ख़राब थी, लेकिन ये मुझे याद है कि एक सौ सत्ताईस के अंदर एक सौ सत्ताईस में ऑल टीम आउट जब bangladesh की हुई है ना, bangladesh याद रखेगी कि
बहुत बहुत बुरी तरह से हारा, बहुत बुरी भाई, इतना बुरी तरह से तो बेचारे लास्ट टाइम वेस्ट इंडीज शायद हारा था। हाँ जो पंद्रह ओवर में कुछ रन बनाए थे।
दफ़ा हम लोगों को डब्ल्यू टी सी के अंदर दो मैच के अंदर डेढ़ दिन का मैच ख़त्म करके एक्सपोज किया। अब आते साथ ही पहला मैच खिलाया, आते साथ ही लोगों ने हमें फिर से एक्सपोज कर दिया। अब bangladesh
और एक सौ पाँच पे आज जो इंडिया की वुमेन cricket टीम ने पाकिस्तान की वुमेन cricket टीम को ऑल आउट किया, क्यों उनकी ना बात करें?
उनकी ना बात करें, उनकी बात ना करें, नहीं तो मैं यहाँ से पैदल चला जाऊँगा। उनकी बात
<laughs> बेचारा शर्म से डूब रहा है बेचारा। अब बोले तो बोले क्या, करे तो करे क्या,
बात ना करें, ये पाकिस्तान की पाकिस्तान की टीम के बारे में बात ना करें। आप ऑस्ट्रेलिया की बात करें, इंग्लैंड की बात
अपनी मुल्क को प्लेयर्स के गाली दे रहा है।
करें, न्यूजीलैंड की बात करें, इंग्लैंड की कर लो, यू एस ए की बात कर लो, पाकिस्तान की टीम की बात ना करें।
अच्छा, क्यों इतना गुस्सा पाकिस्तानी cricket टीम के ऊपर क्यों?
पाकिस्तान
एक मैच नहीं जीत पाता इसीलिए।
की टीम के ऊपर नहीं, मैनेजमेंट के ऊपर है सारा कुछ।
अच्छा, सारा गुस्सा मैनेजमेंट पे है।
हाँ जी, यहाँ से बाबर आउट होता है, आप लोग उसके घर के बाहर चले जाते हो कि <laughs> परफॉर्म नहीं कर रहा, ये नहीं कर रहा, वो नहीं कर रहा। तो बाकी प्लेयर भी हैं, अकेला ग्यारह ग्यारह बारियाँ खाली बाबर आजम नहीं लेता,
बाबर
हम्म
बीस ओवर आपका बाबर आजम नहीं करवाता,
नहीं,
हम्म
बाकी प्लेयर भी हैं, बाकी प्लेयर की तो टांग कोई खींचता नहीं है। यहाँ पे बाबर आउट हो जाए सारे उसको इतनी इतनी लंबी गाली देते लग जाते हैं।
आज भी तो निदा डार जब आउट हुई हैं तो उसके बाद सबकी लाइन लग गई है।
गलत बात है, ये तो नहीं करना।
और पाकिस्तान की वुमेंस को ख़त्म ही कर देना चाहिए।
<laughs> अच्छा
पहला मैच अच्छा भला ये लोग टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में जीते हैं, I guess Sri Lanka से जीते हैं, और इंडिया पहला मैच वुमेंस का हार गई थी पहला टी ट्वेंटी का।
हाँ हाँ।
अब दूसरा माशाल्लाह से हम हार गए इंडिया से और इंडिया पहला हमारे से जीत गया, ये फ़र्क रह गया। टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप नौ जून को मेंस भी हमारे एक्सपोज हो गए, छः अक्टूबर को हमारी वुमेंस भी एक्सपोज हो गई, और किया भी किसने, इंडिया ने किया,
हाँ, इंडिया
ले भैया सुन ले अब। और
ने।
कोई हाल नहीं है। जो
अच्छा, क्या वजह इंडिया इतनी अच्छी cricket मनान कैसे खेल रहा है? हर एक
भाई प्रैक्टिस,
स्ट्रॉन्ग से स्ट्रॉन्ग टीम की ख्वाहिश है कि वो इंडिया को जो है इंडिया के होम ग्राउंड पे हराए, कहीं भी हराए, इंडिया को हराए, खासकर पाकिस्तानियों की ख्वाहिश है। क्या किसी टीम की कभी ख्वाहिश पूरी हो पाएगी?
पाकिस्तान वाले पाकिस्तान वाले ओ डी आई वर्ल्ड कप में जाकर खेल लेते, ओ डी आई वर्ल्ड कप में जाकर क्या किया, वहाँ पे भी ऑल टीम आउट हो गए।
<laughs>
यार इंडिया को ना बेसिकली आदत हो गई है हर टीम को ऑल टीम आउट करना,
ये भी बात है, कुछ मत कर जा।
हाँ
या फिर उनको ना लत लग गई है सीना कंट्री के खिलाफ अच्छा एक्सपीरियंस खेलने का।
<laughs>
हाँ
अच्छा वो खेलते भी इसलिए हैं क्योंकि उनको मज़ा आता है फास्ट cricket खेलने का, और पाकिस्तान के खिलाफ फास्ट cricket कहाँ पे खेलनी है।
हम्म
सही बात है,
बीस ओवरों के अंदर पाकिस्तान की टीम डेढ़ सौ कर जाती है, वो भी बड़ा मुश्किल से चेज़ करवाती है। ये नहीं कि बड़ी इजीली पाकिस्तान की बॉलिंग चेज़ करवाती है, थोड़ा बहुत टफ टाइम देती है। लेकिन मसला पता क्या है, जब तक हमारे पास कैप्टनसी के रोले नहीं ना रहेंगे तब तक हमारी टीम ने तरक्की नहीं करनी।
हाँ।
इन लोगों ने इस तरह ही रहना, सांप ही रहना।
बिल्कुल नहीं। So I hope guys video आप लोगों को बहुत ही पसंद आया होगा। अगर आप लोग को वीडियो पसंद आया है गाइस तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। एंड गाइस आप लोगों ने तो सुना इन लोग पाकिस्तान के public reaction एंड इनकी बातें। इन लोगों को भाई मतलब समझ लो कि हारना तो बिल्कुल एकदम आदत सी हो गई है हर टीम के साथ, हर टीम से। तो ये सब तो आम बात हो गई इंडिया के लिए इसको हराना। अब तो गलती से कभी कभी तुक्के से जीत जाए तो वो बात अलग हो जाती है। So guys video I hope अच्छा लगा होगा। तो गाइस मिलते हैं हम अगली वीडियो में एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय गाइस।